पाकिस्तान जब से अस्तित्यों में आया है तब से ही पूरे मुल्क की किस्मत खराब चल रही है बदलते वक्त के साथ पाकिस्तान ने आतंग का रुप लिया तो इसकी किस्मत बच से बत्तर होती चली गई पहले अमेरिका ने फंड देना बंद कर दिया फिर आयेमेफ की लोन को लेकर भारी शर्ते अब पाकिस्तान और चीन के बीच भी एक बड़ी मुश्किलान पड़ी है या फिर यू कहिए कि पाक ने ऐसा काम किया है जिससे चीन जरूर नाखोश होने वाला है दरसल पाकिस्तान ने अपने अर्थववस्था की मंदी का हवाला देते हुए पाक चीन एकनॉमिक कोरिडॉर को अगले वितिये वश्टा के लिए न सिर्फ काम रोक दिया है बलकि साथ ही साथ पूरे बजट को ही 44 फिजदी तक कम कर दिया ऐसी स्थिती में तो कई सालों तक ये कोरिडॉर पूरा होता नजर नहीं आ रहा है इसके लावा इस पर मौदरिक सक्ती भी चला दी है जिसके चलते पाक और चीन के रिष्टे खटे हो सकते हैं क्योंकि चीन ने पाक पर भरोसा करके उसके साथ एकोनॉमिक कोरिडॉर बनाने की तैयारी की थी लेकिन अब जैसे ही गेंट पाकिस्तान के पाले में आई है तो पाक अपनी मनमर्जी करने लगा है जो कि जाहिर तोर पर चीन को रास नहीं आने वाली है एसी स्थिती में एक बात तो साफ है कि पाकिस्तान की सरकार इंदिनोफ चीन के साथ बन रहे एकोनॉमिक कोरिडॉर को अपनी प्रात्मिक्ता में रखना ही नहीं चाह रही है इस वज़़ा से इस सत्र में उसके लिए कम राशे अलोट की गई यही नहीं पाक सरकार इसके लाबा वो जनता पर भी काफी भारी भरकम टैक्स लाद रही है जिसके चलते इमरान खान की लोप्रियता अपनी ही जनता के बीच में गिरती चली जा रही है ऐसी स्थिती में कहीं न कहीं पाकिस्तान की साख कम हुई है और यह अपने आप में उनके मुलक के लिए परिशानी का सबब बन सकता है